हेलो दोस्तों, Bridge Construction Training Institute में मैं engineer Gaurav Sahu Corporate Trainer आप सभी का स्वागत करता हूं। जो हमारे फ्रेशर इंजीनियर्स रहते हैं, जो हाईवे की फील्ड में जाना चाहते हैं या हाईवे में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं, तो उनको जनरली जब साइट पे एज अ फ्रेशर जाते हैं तो एक कंफ्यूजन रहता है कि भाई bitumen क्या होता है और Asphalt क्या होता है। कुछ लोगों को लगता है कि दोनों एक ही चीज होती है। जिनको पता है, जो एक्सपीरियंस्ड है, उनको पता है क्या इसमें Key Differences होते हैं। और ये हर एक इंजीनियर के लिए जानना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो साइट पे वर्क कर रहे हैं कि bitumen क्या होता है, क्या कॉम्पोजिशन होती है और हमारा Asphalt क्या होता है और उसकी क्या कॉम्पोजिशन होती है। तो इसके बारे में कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे, तो कंप्लीट वीडियो जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा जो हमारा Asphalt होता है और bitumen होता है, ये होते तो एक जैसे हैं बट एक नहीं होते। इससे मेरा क्या मतलब है, जैसा मैं अगर आपको एग्जांपल बताऊं, अगर हम bitumen की बात करें तो bitumen क्या है? Bitumen हमारा पेट्रोलियम इंडस्ट्री से निकला हुआ बाई प्रोडक्ट है। जब हम क्रूड ऑयल को एक्सट्रैक्ट करते हैं तो उसमें से सबसे पहले निकलता है डीजल, पेट्रोल एंड केरोसिन। जो हमारा वेस्ट मटेरियल बच जाता है, जो हमारा स्लज बच जाता है, वो होता है हमारा bitumen. अब bitumen को हम यूज कहाँ करते हैं? Bitumen को हम रोड लेइंग में यूज करते हैं, वाटर प्रूफिंग में यूज करते हैं। ये एक स्टिकी ब्लैक सब्सटेंस होता है जो काफी अच्छा बाइंडर की तरह काम करता है। ये आपने जनरली जब भी आप हाईवे पे चलते होंगे तो जो हमारा फ्लेक्सिबल पेमेंट आपने देखा है तो उसमें जो मेन कंपोजिशन रहता है वो bitumen का रहता है। इसके साथ साथ जो हम अपने छत में वाटर प्रूफिंग का काम करते हैं उसमें भी हमारा bitumen का ही काम आता है। इसके भी अलग अलग ग्रेड आते हैं, V G ten, V G twenty, V G thirty और वी जी फोर्टी, जो कि हम हाईवे में अलग अलग एप्लीकेशंस में यूज करते हैं। जैसे कि हम अगर वाटर प्रूफिंग के लिए यूज कर रहे हैं तो V G ten, V G ten का मतलब रहता है विस्कोसिटी ग्रेड टेन। ये एक बहुत ही विस्कस मटेरियल रहता है, मतलब कि इसमें किसी भी तरीके का मूवमेंट नहीं होता, बहुत गाढ़ा पदार्थ होता है। साथ ही साथ इसमें एडहेसिव नेचर की प्रॉपर्टी होती है, मतलब इसमें चिपकने की काफी अच्छी शक्ति रहती है। ये आपका सॉलिड, सेमी सॉलिड और लिक्विड फॉर्म में आता है। अब ये तो हो गई bitumen की बात है। अब बात करते हैं कि Asphalt क्या होता है। तो अब मैं आपको बताना चाहूंगा जो हमारा Asphalt होता है ये हमारा एग्रीगेट, बाइंडर और हमारा स्टोन डस्ट, सैंड से मिलकर बनता है। इसे हम रोड लेइंग में काम में लाते हैं। अब आपको कंफ्यूजन हो रहा होगा, दोनों सेम सेम लग रहे हैं, दोनों ही रोड में यूज होते हैं, तो इसमें डिफरेंस क्या है? तो मैं आपको एक एग्जांपल से बताना चाहूंगा कि आप सीमेंट को लेके चलते हैं। अगर सीमेंट सबसे कॉमन हमारा सिविल इंडस्ट्री का मटेरियल है, अगर हम सीमेंट में एग्रीगेट, सैंड और पानी मिला देंगे तो वो हमारा कंक्रीट बन जाएगा। ठीक उसी तरह अगर हम bitumen को लें और bitumen में हम स्टोन डस्ट, एग्रीगेट और उसके साथ में बाइंडर मटेरियल जो कि हमारा bitumen है, अगर इसको हम मिक्स कर दे तो हमारा क्या बनेगा? Asphalt बनेगा।
तो जैसा हमारे सीमेंट से कंक्रीट बन रहा था, bitumen से हमारा Asphalt बन रहा है। एकदम सिंपल वे है आपको याद रखने के लिए। जो काम सीमेंट कंक्रीट में करता है वही काम bitumen Asphalt में करता है एज अ बाइंडर मटेरियल। अब इसका अगर मैं कॉम्पोजिशन लेकर चले, अगर हमें फ्लेक्सिबिलिटी कम चाहिए पेमेंट में तो हम एग्रीगेट का साइज बढ़ाएंगे, 10 से 12 mm की एग्रीगेट रखेंगे। अगर हमें फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा चाहिए तो हम एग्रीगेट का साइज थोड़ा और कम कर देंगे, जिससे हमें ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी मिलेगी, मतलब स्टोन डस्ट की प्रोपोर्शंस बढ़ जाएंगे। अब अगर मैं कॉमन प्रोपोर्शन की बात करूं तो जो हमारा Asphalt में 95% तो लगभग सिर्फ स्टोन डस्ट, स्टोन चिप्स और स्टोन एग्रीगेट और हमारा सैंड या ग्रेवल रहता है। साथ ही साथ सिर्फ 5% हमारा bitumen रहता है जो as a binder material work करता है। अब आपको समझ आ गया होगा bitumen और Asphalt में क्या क्या डिफरेंसेस है। Asphalt हम कहां यूज करते हैं? Asphalt हम रोड बनाने में करते हैं, हमारा फ्लेक्सिबल पेमेंट बनाने में करते हैं। हम bitumen को कहां यूज करते हैं? Bitumen को हम यूज करते हैं वाटर प्रूफिंग के लिए, साथ ही साथ as a binder material in asphalt. तो दोस्तों अब bitumen की हमने इतनी बात कर ली कि bitumen अपने आप में काफी सारे इसमें एडवांटेजेस होते हैं, साथ ही साथ इसको as a binder material use करके हम Asphalt भी बनाते हैं। तो क्या क्या और एडवांटेजेस हैं तो बात कर लेते हैं। सबसे पहले कि काफी ज्यादा ड्यूरेबल होता है हमारा bitumen. Bitumen ड्यूरेबल होने के साथ साथ बहुत इजीली रिसाइकल भी हो जाता है। जैसे कि आपने अगर रोड बनाया इस और वो खराब हो गया तो आप एफडीआर की मदद से जब आप bitumen कंक्रीट की लेयर को वापस निकालेंगे और उसे वापस हिट करेंगे तो हमारा जो bitumen है वापस अपने फॉर्म में आ जाएगा मेल्ट होकर। तो इस तरीके से हम इसे रिसाइकल भी बड़ी आसानी से कर सकते हैं। साथ ही साथ ये हमारा एक पेट्रोलियम इंडस्ट्री का एक वेस्ट मटेरियल होने की वजह से और हमारी पेट्रोलियम की डिमांड इतनी ज़्यादा होने की वजह से हमारे पास bitumen का इतना ज़्यादा स्टॉक है कि हम रोड पे रोड बनाए जा रहे हैं। साथ ही साथ जो हमारा bitumen से रोड बनता है फ्लेक्सिबल पेमेंट, ये कंपेयर टू रिजिड पेमेंट जो हमारा सीमेंट से बनता है काफी ज्यादा सस्ता पड़ता है। इसकी लाइफ 10 से 12 साल की होती है। साथ ही साथ bitumen से तो हम as a binder material road तो बना ही रहे हैं, साथ ही साथ वाटर प्रूफिंग का में कितना अच्छा काम करता है। हमारे छत में वाटर प्रूफिंग अगर की प्रॉब्लम आ रही है या माइनर क्रैक्स है जिससे पानी रिस रहा है, अगर हम वहां पे bitumen के दो कोट कर देंगे, एक वर्टिकली और एक हॉरिजॉन्टली, तो हमें वाटर प्रूफिंग की प्रॉब्लम भी देखने को नहीं मिलेगी। साथ ही साथ bitumen का एक बहुत अच्छा एप्लीकेशन है। हम डीपीसी के ऊपर जो हमारी डैम प्रूफ कोर्स रहती है उसके ऊपर हम एक लेयर इसकी भी प्रोवाइड करते हैं, जिससे कैपिलरी एक्शन की वजह से जितना भी हमारा पानी नीचे से ऊपर आ रहा है जिससे हमें सीपेज हो सकती है घर में, उससे भी ये एक एज अ प्रोटेक्टिव बैरियर या एक्स्ट्रा प्रोटेक्टिव लेयर का काम करता है। तो ये हो गया हमारा Key Differences और क्या-क्या की एडवांटेजेस और डिफरेंसेस है bitumen और Asphalt के बीच में। तो दोस्तों इस वीडियो में आपने जाना कि bitumen और Asphalt के बीच में क्या डिफरेंसेस है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करना तो आपके लिए बिल्कुल फ्री है, बट इससे हमें काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए ऐसे नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहने के लिए। साथ ही साथ अगर आपके पास कोई और टॉपिक है जिस पे आप चाहते हैं मैं वीडियो लेकर आऊं तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं और उस पर मैं वीडियो लाने की जरूर कोशिश करूंगा। जाते जाते मैं बस कहना चाहूंगा, करना है खास तो चलो हमारे साथ, सिविल की बात गुरुजी के साथ। Until then, thank you so much.